Hello everyone and once again welcome to UmarTazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Google Analytics 4 के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Google Analytics के अंदर ही प्रेजेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर की, जिसको हम लोग बोलते हैं Reporting Identity. तो सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे कि आखिर Reporting Identity का मतलब क्या है और ये हमें कहां पर दिखता है और इसको किस तरीके से हम लोग यूज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, जब कभी भी आप लोग अपनी Google Analytics 4 की प्रॉपर्टी वाले सेक्शन के ऊपर आएंगे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक स्क्रीनशॉट जो है वो मेंशन किया हुआ है, यहां पर आपको ऑप्शन मिलता है डिफॉल्ट Reporting Identity का, ये आपको ऑप्शन मिलता है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये आपको फर्दर दो ऑप्शंस देगा, जिसमें बोलेगा कि आप जो अपनी रिपोर्टिंग चाहते हैं वो बाय डिवाइस ओनली चाहते हैं, या फिर जो आप अपनी रिपोर्टिंग चाहते हैं वो by user ID and device दोनों के ही थ्रू आप रिपोर्टिंग चाहते हैं। तो गाइज एक बात तो क्लियर है कि जब हम Reporting Identity की बात करें तो इसका मतलब यह है कि जो हमें रिपोर्ट्स मिलती हैं Google Analytics के अंदर वो किस बेसिस पे मिलेंगी हमें, वो हमें मिलेंगी यूजर आईडी के बेसिस पर या डिवाइस के बेसिस पर। इसी चीज को हम लोग एक्सप्लोर करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में, या हम लोग समझने वाले हैं। तो यहां पर हमारे पास एक केस है, अगर हम लोग इस एग्जाम्पल को समझ जाए तो बहुत सारी चीजें हमारे आ, समझ में अपने आप आ जाएंगी। जैसे a user can interact with your property और website using different devices at different times. जैसे मेरा ही एग्जाम्पल ले लो, हो सकता है मैं आपकी वेबसाइट के ऊपर आता हूं, दिन में आता हूं मैं मोबाइल से, उसके बाद थोड़ी देर बाद मैं आता हूं अपने पास टैबलेट है उससे मैं आ जाता हूं, उसके बाद हम लोग जो है लैपटॉप से मैं आपकी वेबसाइट के ऊपर आ जाता हूं। तो ये हो सकता है ना, यूजर तो एक ही है, यूजर तो एक ही है और वो वेबसाइट के ऊपर, आपकी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है तीन अलग-अलग डिवाइसेस से, डिवाइस 1, डिवाइस 2, डिवाइस 3। अब यहां पर थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। क्यों क्रिएट हो जाएगी? क्योंकि ये अलग-अलग सेशंस बन रहे हैं। ये एक डिवाइस 1 से एक सेशन बना, इससे एक सेशन बना, इससे एक सेशन बना, तो यहां पर सेशन तो डिफरेंट है बट यूजर एक है। बट Google Analytics क्या बोलेगा कि ये भी डिवाइस अलग है, ये भी डिवाइस अलग है, ये भी डिवाइस अलग है। तो Google Analytics की नजर में ये एक तरीके से तीन यूजर हो गए। अब Google Analytics क्या गणित लगाएगा या Google Analytics क्या लॉजिक लगाएगा या Google Analytics का सिस्टम ये कैसे जज करेगा, प्रेडिक्ट करेगा कि भाई देखो ये तीन डिवाइसेस तो अलग थे लेकिन ये यूजर ना एक ही था, ये एक ही यूजर था, ये उमर ही था जो अलग-अलग डिवाइसेस से इस वेबसाइट के ऊपर आया, वरना रिपोर्टिंग गड़बड़ हो जाएगी, है ना। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ही हमें जो हमारी Reporting Identity है उसकी जरूरत पड़ती है। तो गाइज अगर हम लोग यूजर आईडी को पिक कर लें, जैसे मैं एक यूजर हूं, मेरे को एक यूजर आईडी मिल जाए, मेरे को एक यूजर आईडी मिल गई एक्स। अब ये यूजर आईडी वाला बंदा चाहे, अ, जो है, अ, टैबलेट से जाए, चाहे वो मोबाइल से जाए, चाहे वो कंप्यूटर से जाए, किसी भी डिवाइस से अगर वो वेबसाइट के ऊपर जा रहा है तो Google Analytics ये पहचान सकता है कि नहीं ये वही यूजर है जिसकी यूजर आईडी एक्स है। तो यहां पर कुछ चीजें प्राइमरी हो गई है ना।
तो कहने का मतलब यह है कि जो क्रॉस डिवाइस ट्रैकिंग है या जो क्रॉस डिवाइस ट्रैकिंग में जो परेशानियां आती हैं कि क्रॉस डिवाइसेस को कैसे समझे Google Analytics, उसी का सोल्यूशन है जिसकी हम लोग बात कर रहे थे, डिफॉल्ट Reporting Identity. तो गाइस जैसे मैंने आपको यूजर वाला अभी जो एग्जांपल बताया, इसमें मैंने आपको बताया कि अगर इस पर्टिकुलर यूजर को एक यूनिक User ID ना असाइन कर दी जाए या अलॉट कर दी जाए, जैसे ये आईडी मैंने एग्जांपल लिया था एक्स, तो अब यूजर कहीं से भी आए, है ना, हमें पता है। तो गाइस यहां पर हमारे पास एक ऑप्शन होता है कि हम User ID के बेसिस पर जो ऐसी समस्याएं हैं उनका हम लोग समाधान कर सकें, ठीक है। तो यहां पर देखो जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया वही चीजें यहां पर लिखी हुई है। While each of these activities is actually a separate session, अलग अलग डिवाइसेस की बात हो रही। Google Analytics 4 can use three different types of identifiers to stitch them together into a single unified cross device user journey. तो जो यूजर की जर्नी थी, सुबह मैं इस डिवाइस से आया, फिर दोपहर में इस डिवाइस से आया, शाम को मैं कंप्यूटर से आता हूं, तो ये जो यूजर की जर्नी है ये Google Analytics कैसे बोलेगा कि ये एक सिंगल यूजर था, उसके लिए Google Analytics एक तरीका तो ये User ID का यूज करता है, उसके अलावा गूगल सिग्नल्स को यूज करता है। तो आप अपने गूगल जो सिग्नल्स हैं उनको एक्टिवेट रखें, उनको जो है ना ऑन रखें, और ये इंपॉर्टेंट भी है। और उसके बाद तीसरा जो तरीका होता है that is device ID. Device ID के थ्रू जो है वो फिगर आउट करता है कि ये वही बंदा है, फाइन। तो गाइज इस टाइप की जो रियल टाइम प्रॉब्लम्स आती हैं क्रॉस डिवाइस की रिपोर्टिंग समझने में जो Google Analytics को समस्या आती है वो हमारी इस टाइप की सेटिंग से दूर हो सकती है। तो बाय डिफॉल्ट मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप जो यहां पर सेलेक्टेड है बाय डिफॉल्ट आप इसी के साथ मूव करें। फर्दर जब आप रिपोर्ट्स वाले सेक्शन में जाते हैं ना, वहां भी आपको ऑप्शन दिखता है कि आप जो है वो User ID वाइज देखना चाहते हैं या डिवाइस वाइज देखना चाहते हैं। एनीवेज हमने जो बताया आपको कि आपको बाय डिफॉल्ट यही रखना है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और User ID कैसे असाइन कर सकते हैं, क्योंकि समस्या आ गई। अब हमने ये तो कहा कि जो यूजर आएगा उसको एक User ID असाइन हो जाएगी, तो User ID असाइन करने के लिए हमें कुछ अपनी तरफ से ना एक्टिविटीज करनी पड़ेंगी। जैसे अगर हमारी वेबसाइट है या हमारी कोई एप्लीकेशन है, तो अगर कोई यूजर वेबसाइट के ऊपर आ रहा है तो जब तक वहां पर कुछ ऐसा नहीं होगा जैसे लॉगिन नहीं होगा, या हम उससे कुछ ओटीपी वगैरह ना मांग लें, या हम उससे उसका जो फोन नंबर है वो ना ले लें, मतलब कोई ना कोई एक यूनिक चीज तो हमें उस यूजर की लेनी पड़ेगी। लेट से मैंने उस यूजर से एक लॉगिन करा दिया, तो वो जो यूजर नेम और पासवर्ड होगा ना वो उसकी User ID हो जाएगी। तो अब वो अगर चाहे तो टैबलेट से लॉगिन करे, चाहे तो वो जो है मोबाइल से लॉगिन करे, चाहे तो वो कंप्यूटर से लॉगिन करे, लेकिन जैसे ही वो अपना यूजर नेम मेंशन करेगा, जैसे ही वो अपना पासवर्ड मेंशन करेगा, that will be a user ID. ये उसके लिए क्या होगा, एक तरीके से User ID होगा। तो Google Analytics को समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी, चाहे जिस डिवाइस से आ रहा है बंदा हमारी वेबसाइट पे, बट वो यही बंदा है, ही इज मिस्टर एक्स या जो भी है वो यही बंदा है, राइट। तो ये आपको क्लैरिटी हुई। अब अपने को क्या करना पड़ेगा, अपने को User ID जो है ना उसको समझना पड़ेगा कि हम लोग किस टाइप से जो User ID है उसको क्रिएट कर सकते हैं। तो आपको User ID क्रिएट करनी पड़ेगी और उसके बाद User ID को एनालिटिक्स में भेजना भी पड़ेगा ना। जब तक एनालिटिक्स में या GA4 में User ID नहीं जाएगी तब तक Google Analytics 4 को ये कैसे पता चलेगा कि ये एक पर्टिकुलर User ID है, इससे अगर कोई भी डिवाइस से लॉगिन होता है तो वो उसको टाई अप कर देगा, ठीक है, उसको एक ही यूजर बना देगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक प्रोसेस लिखी हुई है, देखो इंप्लीमेंटेशन जो User ID का वो कैसे होता है। Generate user IDs in your site, आपको जनरेट करना पड़ेगा किसी भी तरीके से, जैसे कोई यूजर नेम पासवर्ड अगर डालता है तो उसके बेसिस पे आपको कोई ना कोई एक User ID ना कुछ भी कुछ भी आप यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं, ऐसी प्रोसेस आपको डेवलप करनी पड़ेगी। User ID आप जनरेट कर लेंगे, उसके बाद User IDs को आपको Google Analytics में सेंड करना है। Make sure your Google Analytics properties reporting identity uses as user ID, ठीक है। फायदे क्या क्या होते हैं इसके, देखो based on user ID you can do different things. Compare signed in with non signed in, जो यूजर साइन इन है नहीं साइन इन है उसके बेसिस मतलब रिपोर्टिंग और अच्छे तरीके से आपको मिल सकती है। User ID बेस्ड रिपोर्ट्स आपको मिल सकती हैं, रीमार्केटिंग ऑडियंसेस आप क्रिएट कर सकते हो on the basis of user ID. Guys अगर किसी भी बेसिस पे हमारे पास Google Analytics के अंदर रिपोर्ट है तो उस बेसिस पे हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि हम ऑडियंस क्रिएट कर सकें। लेट्स से हम कहते हैं कि एज के बेसिस पर अगर आपके पास Google Analytics के अंदर रिपोर्ट है तो एज के बेसिस पे आप टारगेटिंग सेट कर सकते हैं, ऑडियंस क्रिएट कर सकते हैं, उसको रीमार्केटिंग ऑडियंस की तरह यूज कर सकते हैं। वहीं पर हम बात करें कि अगर लोकेशन के बेसिस पर आपके पास रिपोर्ट है Google Analytics के अंदर, तो क्या लोकेशन के बेसिस पर आप रीमार्केटिंग ऑडियंस नहीं बना सकते? तो वही मैं कह रहा हूं कि अगर हमारे पास User ID की इंफॉर्मेशन Google Analytics के अंदर है तो उसके बेसिस पर हम लोग रीमार्केटिंग भी कर सकते हैं। रीमार्केटिंग कह लें या हम लोग कह लें कि हम लोग जो है ऑडियंस भी क्रिएट कर सकते हैं। आशा करता हूं गाइस आपको ये ऑप्शन समझ में आएगा। गाइस बहुत सारे लोग ना इतनी डीप में नहीं भी जाते हैं एनालिटिक्स के अंदर, बट ऑब्वियस सी बात भी है कि जिनका एनालिटिक्स का स्पेशलाइजेशन है वही केवल इतने डीप तक जाएंगे, इन सारी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। अगर आप किसी बिजनेस को प्रमोट कर रहे हैं, लेट्स से आप डिजिटल मार्केटर हैं, तो वहां पर आपको बहुत सारी चीजें देखनी पड़ती हैं। आप फेसबुक ऐड भी किसी क्लाइंट के लिए रन कर रहे हैं, गूगल ऐड भी रन कर रहे हैं, उस वेबसाइट का ट्रैफिक भी मॉनिटर कर रहे हैं, तो इतनी डिटेल में आप जाते भी नहीं हो। बट हाँ, जहां पर हम डेटा ड्रिवन अप्रोचेस की बात करते हैं, जहां पर हम एनालिटिक्स को डीप समझने की बात करें, वहां पर एक्चुअली इस टाइप की चीजों का ओवरव्यू तो हमारे पास होना ही चाहिए। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.